तो दोस्तो आज मैं एक्स्प्लेइन करने वाला हूँ 2013 में आई मूवी टेबल नमबर 21 को इसकी IMDB रेटिंग है 7.2 आफट आफटेन जो की मूवी के हिसाब से काफी सही है मैं मूवी को एक्स्प्लेइन करूँगा लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो नीचे काले कलज लिके सब्सक्राइब बटन को दबा कर ग्रे कर दें इससे आप हमारे चैनल से जुड़ जाएंगे और आने वाली वीडियोस को देख पाएंगे और जिनोंने पहले से ही सब्सक्राइब करा हुआ है उनका बहुत बहुत शुक्रिया आप लोग ऐसे ही चैनल से जुड़े रहिए मैं आप के लिए वीडियोस लाता रहूंगा और मुझे थोड़ा और करीब से जानने के लिए आप मेरे इंस्टाग्राम या फेस्बूक अकाउन को भी फॉलो कर सकते हैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा तो मुवी की शुरुआत में हमें एक सीन दिखाया जाता है कि एक लड़का एक उची बिल्डिंग से चलांग मार कर खुद की जान ले लेता है यहां हम देखते हैं कि कोई कैमरा लेकर उसकी मौत को फिल्माते हुए इंटरनेट पे लाइफ था और कही लोग उस लड़के की मौत को देखकर इंटरेटेन हो रहे थे अब इसके बाद हम एक शादी शुदा प्रेमी जोडे को देखते हैं जिसमें की पुरुष का नाम विवान और महिला का नाम सिया होता है दोनों ही फिजी नाम के शहर जा रहे थे क्योंकि उन्हें लग्की ड्रॉ में उस शहर को घूमने का फ्री गिफ्ट हैंपर मिला था तो वो बहुत खुश और अपने आपको बहुत खुश किसमत मान रहे थे क्योंने ये मौका मिला उनकी ये ट्रिप महंगे होटल में रहने से लेकर हर महंगी जगा घूमने, खाने, पीने और आयाशी करने से भरी पड़ी थी वो भी सब कुछ फ्री में आपको मैं इन दोनों के बारे में कुछ चीजे बता देता हूँ जिससे कि आपको आगे चल कर चीजों को समझने में आसानी होगी विवान के पास फिलहाल कोई नौकरी नहीं थी तो सिया ही नौकरी करके पैसे कमाती थी पर दोनों में इस चीज को लेकर कभी कोई दिक्कत नहीं हुई और उनके बीच काफी अंडरस्टेंडिंग थी दोनों लोग एक दूसरे से दस साल पहले कॉलेज में मिले थे और फिर ये कॉलेज वाला प्यार सीरियस होता गया और पांच साल बीचने के बाद इन्होंने शादी कर ली और अब शादी के भी पांच साल हो गए थे तो मतलब एक दूसरे के साथ रहते हुए उन्हें पूरे दस साल हो चुके थे सिया शुद्ध शाका हारी थी अगर वो अपने सामने मांस मच्छी देख ले तो वो घबरा जाती थी और अगर कहीं उसको सूंग ले तो उसे उल्टी ही आ जाती थी आज उनकी शादी की सालगिरा थी तो उनके पास हैपी अनिवर्सरी का कार्ड आता है जिसमें की लिखा था कि आपको लंच के लिए इन्वाइट किया जाता है दोनों को प्लेन में सफर कराके एक रेस्टरेंट ले जाया जाता है जहां उनकी मुलाकात होती है मिस्टर खान से जिन्होंने ये पूरा ट्रिप उनके लिए स्पांसर किया था अब हम देखते हैं कि तीनों लोग अराम से मदिरा पान करते हुए एक दूसरे से बात कर रहे होते हैं कि तबी मिस्टर खान बताते हैं कि इस रेस्टरेंट का टाई अप एक लाइव गेमिंग वेब साइट से हैं जिसके 80,000,000,000 यूजर्स हैं और गेम का नाम है टेबल नमबर 21 वो कहते हैं कि आप लोग मुझे बहुत अच्छे और बुद्धिमान टाइप लगे तो आपको ये गेम जरूर खेलना चाहिए मिस्टर खान बताते हैं कि इस लाइव गेम में मैं आपसे 8 सवाल गए तो आपको 21 करोड रुपए मिलेंगे लेकिन शर्त ये है कि आप गेम को बीच में छोड़कर नहीं जा सकते जीत की इतनी बड़ी रकम सुनते ही दोनों का दिमाग हिल जाता है कि इतना ज़्यादा पैसा कौन दे सकता है विवान सिया से कहता है कि मुझे तो कुछ गड मारते हैं तो वहां मौझूद सभी लोग रेस्टरंट से बाहर निकल जाते हैं और अब पूरा एरिया गेमिंग रूम बन जाता है फिर एक आदमी एक टेबल लाता है जो कि गेम का पूरा सेट अप था और वहां और भी लोग आ जाते हैं कैमरा लेकर क्योंकि ये गेम अज़ी से खेल रहे हैं और वो सारे नियमों का पालन करेंगे उनकी फोन ले लिये जाते हैं और दूसरे फोन दिये जाते हैं जिसमें सर्फ कॉल आ सकती थी लेकिन जा नहीं सकती थी उनके हाथ में लाइड डिटेक्टर मशीन बान दी जाती है ताकि पता चले कि वो पूट बोल रहे हैं या सच क्योंकि इस गेम में सिर्फ सच बोलने की ही अनमती थी अब मिस्टर खान विवान से पहला सवाल पूछते हैं जो कि एक करोड का था कि क्या आप अपनी बीवी से पब्लिक प्लेस में प्यार जिताने में शरम महसूस करते हैं दोनों लोग सोचत हैं ये तो बड़ा आसान सवाल था तो विवान हा में जवाब देता है और लाइट डिटेक्टर की लाइट हरी जलने लगती है जिसका मतलब कि उसे सच में शरम महसूस होती है अपनी पतनी से पब्लिक प्लेस में प्यार जिताने में अब मिस्टर खान उसे टास्क देते है जहां इस हसीन टास्क को पूरा करना था विवान थोड़ा सा घबरा रहा होता है क्योंकि ऐसा करना उसे पसंद नहीं था और वहां आसपास लोग उन्हें देख भी रहे थे और साथ ही साथ ये सब कुछ इंटरनेट पे लाइफ चल रहा था पर सिया उसे प्रोचसाहित करत जाता है जहां हम देखते हैं कि सिया एक पार्टी में अपने दोस्तों के साथ नाच रही होती है और विवान उसे दूर बैठे देख रहा होता है ये वो वक्त था जब सिया और विवान एक दूसरे को नहीं जानते थे तब ही वहां पर सिया का प्रेमी बॉबी आकर उस पर चिलाने लग जाता है जिसकी वज़ा से सिया का मूड खराब हो जाता है विवान उससे कहता है कि वो लड़का तुम्हारे लिए ठीक नहीं है तो सिया सोचती है कि ये है कौन जो मुझे राय दे रहा है विवान के पास एक टैलेंट था कि वो गहरी गहरी बाते करके सामने वाले को अपनी बातों में फसा लेता था तो सिया भी उसकी बातों में फस कर उसे अपने साथ डांस करने के लिए कह देती है और वो भी अपनी तिरची निगाहों से काफी समय से नोटिस कर रही थी कि विवान उसे ही देखे जा रहा था अब कहानी वर्तमान में आती है जह लगता है कि ये सभी लोग मिलकर उन्हें बेवकूब बना रहे हैं और कोई पैसा वैसा नहीं मिलने वाला तो मिस्टर खान उसकी बातों में हामी भरते हुए उसे जाने के लिए कह देते हैं विवान और सिया वहां से जाने के लिए जैसे ही दर्वाजा खोलते हैं तो जो कि दोनों को यकीन होता है कि ये कोई मजाग नहीं चल रहा बलकि ये सच में गेम है जहां 21 करोड रुपए मिलने वाले हैं अब मिस्टर खान विवान से ऐसे ही सवाल करते हैं कि आप अपनी पत्नी को क्या पूरी तरह से जानते हैं तो विवान कहता है कि मैं तो उसे अच्छे से जानता हूँ विवान की राय सुनने के बाद मिस्टर खान अपना दूसरा सवाल सिया से करते हैं कि क्या आप के पती आपको पूरी तरह से जानते हैं सिया थोड़ी देर सोचती है और नामें जवाब देती है तो लाय डिटेक्टर में हरी लाय जल जाती है जिसका मतलब कि उसका मानना था कि विवान उसे पूरी तरह से नहीं जानता तो ये जानकर विवान को थोड़ा बुरा लगता है कि ऐसा क्या है जो मैं नहीं जानता पर उस वक्त वो बस हलका सा मुस्कुरा देता है अब मिस्टर खान सिया को टास्क देते हुए उसके सामने एक प्लेट रखते हैं जिसमें की जींगे और ना जाने क्या-क्या खाने को रखा हुआ था और विवान से पूछते हैं कि क्या सिया ये सब खा सकती है विवान अच्छे से जानता था कि सिया को नौनवेज देख के ही उल्टी आने लग जाती है तो वो ये सब कभी नहीं खा सकती वो मिस्टर खान से बड़े चौड में कहता है कि भले ही आपको लगता हो कि मैं अपनी बीवी को अच्छे से नहीं जानता लेकिन इतना तो जानता ही हूँ कि वो जहर खा लेगी पर ये कभी नहीं खाएगी इतने में ही पीछे से कुछ खाने की आवाज सुनाई पड़ती है तो पता चलता है कि सिया मन मार के किसी तरह वो सब कुछ खा रही है क्योंकि बात यहां दो करोड की थी तो वो इतने पैसे ऐसे कैसे छोड़ देती पर यहां पर विवान का पूरी तरह से पोपट हो जाता है क्योंकि उसने तो बड़े चौड में डायलॉग बोला था जो कि उसके ही सामने फुस हो गया था मिस्टर खान चुटकी लेते हुए कहते हैं कि अब आप इतना तो जान ही गए हैं कि आप कुछ नहीं जानते 21 करोड सुनकर सिया नहीं इस गेम को खेलने के लिए विवान को मनाया था और जिस चीज से उसे घिन आती थी उसे पैसों के लिए खा भी लिया तो अब यहां थोड़ा थोड़ा ये लगने लगा था कि सिया का पैसों की तरफ जादा जुकाव है अब मिस्टर खान अपना तीसरा सवाल विवान से करते हैं कि क्या आपने कभी किसी को अपनी बातों में फसा कर बेवकूब बनाया है अब यहां पर फिर से एक फ्लैश बैक सीन दिखाया जाता है जो हम देखते हैं कि विवान सिया के बॉइफरेंड बॉबी के पास जाकर कहता है कि उस रात पार्टी में हम दोनों ने ज़्यादा पी ली थी और नशे में हमारे बीच गुलू-गुलू हो गया यह सुनकर बॉबी का दिमाग खराब हो जाता है कि उसकी प्रेमिका उसके साथ होने के बाद भी किसी और के साथ गुलू-गुलू कर रही है तो सिया के आते ही वो उसे एक जोर का थपड जड़ देता है और वहां से चला जाता है सिया को समझी नहीं आता कि उसने थपड क्यों मारा तो बॉबी उसके सामने बुरा बन जाता है जिस बात का फाइदा उठाते हुए विवान उससे कहता है कि मैंने तो पहले ही कहा था वो तुमारे लायक नहीं है पर मैं हूँ तो यहां पर समझ आता है कि इस तरह से जोल करके उसने सिया को अपने प्यार में फसाया था फिर कहानी वर्तमान में आती है जहां हम देखते हैं कि विवान हां में जवाब देता है तो लाय डिटेक्टर में हरी लाय जल जाती है अब मिस्टर खान उसे टास्क देते हैं कि जहां मैं खड़ा हूँ आप मुझे अपनी बातों में फसा कर मैनिपलेट करके मुझे वहां भेज दीजिए मैं समझदार हूँ तेज हूँ तो मुझे आप इतनी असानी से बेवकूफ तो नहीं बना पाएंगे विवान उनसे कहता है कि मैं कोई जादूगर नहीं हूँ तो माफ करिये मैं ऐसा नहीं कर सकता लेकिन अगर आप वहां होते तो मैं तीन शब्द ऐसे कहता कि आप यहां आने के लिए राजी हो जाते मिस्टर खान सोचते हैं कि वो ऐसे कौन से तीन शब्द हैं जो मुझे वहां जाकर पता चलेंगे तो वो जल्दी से वहां जाकर खड़े होजाते हैं वो दोनों लोग हसने लग जाते हैं क्योंकि विवान ने अपनी बातों में भसा कर मिस्टर खान को वहां पहुचा ही दिया था जहां पहुचाने का उन्होंने टास्क दिया था और इस तरह वो बेवकूव बन जाते हैं और दोनों लोग 3 करोड रुपए जीत जाते हैं सिया बहुत खुश हो रही थी कि हम लोग इतनी आसानी से इतने सारे पैसे जीत गए पर विवान को थोड़ा शक हो रहा था कि शायद मिस्टर खान जान बुचकर मुझसे बेवकूव बने पर सिया उससे कहती है कि गेम को इंजॉय करो और इतना टेंशन मत लो अब मिस्टर खान विवान से चौथा सवाल पूचते हैं कि क्या आप अपने प्यार को बचाने के लिए किसी भी डर का सामना कर सकते हैं विवान थोड़ा सोचता है और हां मैं जवाब देता है तो हरे रंग की लाइट जल जाती है जिसका मतलब कि वो सिया के लिए कुछ भी कर सकता था मिस्टर खान उन दोनों को एक जगा पर ले जाते हैं और सिया को कांट से बने एक बॉक्स में लॉक कर देते हैं और चाभी एक जगा लगा कर विवान को एक ग्लास की और इशारा करते हुए कहते हैं कि आपको इसमें अपना आधा लीटर खून भरना होगा तब ही ये बॉक्स खुलेगा और अगर ऐसा नहीं कर पाए तो सिया की दम घुटने से मौत हो जाएगी अब यहाँ फिर से कहानी फ्लैश बैक में जाती है जहां हम देखते हैं कि विवान के दोस्त कॉलेज के दर्वाजे पर एक बाल्टी टांग देते हैं ताकि जो आएगा उसके उपर बाल्टी में भरा पानी गिर जाएगा एक लड़का दर्वाजा खुलता है तो बाल्टी से पानी नहीं खून गिरता है और वो लड़का खून से पूरा नहा लेता है विवान को हेमोफोबिया था यानि कि खून देखकर डर जाना तो वो इतना सारा खून देखकर तुरंत ही बेहोश हो जाता है तो जो इनसान खून देखकर बेहोश हो जाता हो वो अपना खून कैसे निकाल सकता था और यही विवान के लिए सबसे बड़ा चैलेंज था कि वो करेगा कैसे मिस्टर खान बताते हैं कि इस बॉक्स में केवल साथ मिनट की ही ऑक्सिजन है इसलिए जल्दी करो वरना आपका प्यार कुर्बान हो जाएगा विवान के पास उस वक्त मिस्टर खान की बात मानने के अलावा और कोई आप्शन नहीं था तो वो तुरंत बॉटल लेके अपने हाथ में सुई घुसेड कर खून निकालने की कोशिश करने लगता है उसकी हिम्मत ही नहीं हो पा रही थी खून निकालने की और बीच बीच में बिहोशी भी आ रही थी पर वो कैसे भी करके आधा लीटर खून बॉटल में भरके सिया को उस बॉक्स से निकाल ही लेता है विवान गुस्से में मिस्टर खान से कहता है कि अगर सिया को कुछ हो जाता तो मिस्टर खान कहते हैं कि इस गेम का एक ही नियम है कि अगर आप जूट बोलोगे तो मरोगे तो जब तक आप नियम का पालन कर रहे हैं तब तक आप जिन्दा रहेंगे अब तक जो खुशी दोनों को मिल रही थी पैसे जीत कर वो अब थोड़ा चिड में बदल जाती है पर अब बारी आती है अगले सवाल की मिस्टर खान पाचवा सवाल सिया से करते हैं कि अगर आपके बाल ना हो तो क्या विवान आपसे तब भी उतना ही प्यार करेंगे जितना अभी करते हैं सिया को पता था कि विवान उससे प्यार तो बहुत करता है तो वो हां में जवाब देती है तो हरी लाइट जल जाती है जिसका मतलब कि वो सही है अब मिस्टर खान सिया को टास्क देते हैं कि आपको अपने सारे बाल मुझे देने होंगे सिया कहती है कि ये क्या पक्वास है, तो मिस्टर खान कहते है कि आप जिसका पती बेरुज़गार हो, बेकार हो उसके लिए तो एक-एक रुपए माइने रखता है फिर ये तो पांच करोड का सवाल है और बाल तो बाद में आही जाएंगे पर ये पैसे कभी नहीं आएंगे सिया तब भी बाल कटवाने से मना कर देती है तो विवान कहता है कि जब तुम नौनविच खा सकती हो तो बाल कटवाने में क्या दिक्कत है ये भी करवा ही लोग क्योंकि जितनी जल्दी ये खतम होगा उतनी जल्दी हम यहां से निकल पाएंगे सिया ना चाहते हुए भी हमी भर ही देती है तो मिस्टर खान कहते हैं कि आपके बाल आपके पती काटेंगे और उसके सामने एक ट्रिमर रग देते हैं यहां पता चलता है कि सिर्फ बाल ही नहीं काटने हैं बलकि पूरा टकला होना है तो इस चीज को करने के लिए विवान मना कर देता है और 21 करोड को लात मार के अपना गुसा दिखा कर वहां से जाने लगता है वो लोग एक बोट पकड़के वहां से निकल ही रहे होते हैं कि तभी उनके कलाई में बंदी लाई डिटेक्टर वाली घड़ी बजने लग जाती है वहां पर रखे वौकी टॉकी से मिस्टर खान की आवाज आती है कि आप जितना दूर जाओगे आप के लिए उत्रही खत्रा बढ़ता जाएगा क्योंकि मेरी रेंज से दूर जाने पर ये घड़ी बॉम बनकर फट जाएगी और आप लोग मारे जाएंगे क्योंकि गेम खेलने की शर्त ये थी कि आप गेम छोड़के नहीं जा सकते पर उस वक्त उन्हें अपनी जान प्यारी थी इसलिए वो लोग वापिस जाने का सोच लेते हैं क्योंकि और कोई आप्शन भी नहीं था वो दोनों मिस्टर खान के पास पहुँच जाते हैं तो सिया उससे कहती है कि ये सब गैर कानूनी है मिस्टर खान कहते हैं कि आपने कॉंट्रैक्ट साइन किया था जिसमें कि साफ साफ लिखा है कि आपने अपनी आजादी इस गेम के नाम कर दी है और कानून की तो ऐसी की तैसी मेरे लिए मेरी वेबसाइट के यूजर माइने रखते हैं जिनें आप लोगों को ऐसे देखकर मज़ा आ रहा है तो आप जल्दी फैसला कीजिए कि क्या करना है उनके पास दो ही आप्शन थे या तो अपना हाथ काट कर वो घड़ी निकाल दें या सिया टकली हो जाए तो वो दूसरा आप्शन चूस करते हैं ना चाहते हुए भी सिया को टकला होना ही पड़ता है और इस वक्त मैं फील कर पा रहा हूँ कि आपको भी सिया के लिए बुरा महसूस हो रहा होगा पर अभी तो ये बस शुरुआत है मिस्टर खान मजे लेते हुए कहते हैं कि अगर यही बाल मंदर में निकाले होते तो आपको सिर्फ पुन्य मिलता पर यहां तो आपको पैसे मिल रहे हैं और उसी पैसे में से थोड़ी चैरिटी कर देना तो पुन्य भी मिल ही जाएगा अब मिस्टर खान विवान से छटा सवाल करते हैं कि क्या आपने कभी अपनी बीवी पर हाँत उठाया है यहां फिर से एक फ्लैश बैक सीन दिखाया जाता है कि सिया और विवान में जगडा चल रहा है क्योंकि सिया ने विवान को बिना बताए बिना सला लिये खुद ही अबोर्शन करवा लिया था सिया उससे कहती है कि अभी हमारे इतने अच्छे हालात नहीं कि हम बच्चा कर सकें और ये कोई आखरी बच्चा नहीं था हम आगे भी कर सकते हैं ये बाते सुनकर विवान को गुसा आ जाता है और वो उसे एक जोर का थपड जड़ देता है सीन वर्तमान में आता है जो हम देखते हैं कि विवान हा में जवाब देता है तो मिस्टर खान टास्क देते हैं कि सिया विवान को एक जोर का तमाचा मारेगी सिया विवान को थपड मार देती है पर मिस्टर खान कहते हैं कि ऐसे नहीं चलेगा वो एक मीटर रखते हैं जो कि साउंड को कैच करता था तो मिस्टर खान कहते हैं कि जितनी जोर का थपड होगा इस मीटर की सुई उतना उपर जाएगी तो ये सुई जब एकदम उपर पहुँचेगी तभी वो थपड जोरदार माना जाएगा सिया उसे तीन चार थपड मारती है तब जाकर सुई उपर तक पहुँच पाती है पर इन सब के चक्कर में विवान का गाल लाल हो गया था अब मिस्टर खान अपना सातवा सवाल विवान से करते हैं कि क्या उसने कभी किसी को बेवजा नुकसान पहुचाया है तो विवान हा में जवाब देता है उसका अगला टास्क होता है कि उसे किसी अंजान की गाड़ी फोड़नी है तो उसे हौकी दे कर कहीं छोड़ दिया जाता है विवान किसी की गाड़ी फोड़ने लगता है तो उसका माली काकर उससे लड़ाई करना शुरू कर देता है और वहाँ पुलिस भी आ जाती है पुलिस विवान को पकड़ के ले जाने लगती है तो विवान उन्हें समझाने की कोशिश करता है कि ये एक गेम का हिस्सा है और मुझसे जबरदस्ती गेम खिलवाया जा रहा है पर पुलिस वाले को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था सिया अभी भी वही थी तो पुलिस को जहांसा देकर वो वहाँ से कैसे भी करके निकल जाता है विवान जब वापस आता है तो देखता है कि सिया गायब है तो मिस्टर खान कहते हैं कि तुमने किसी बाहर वाले की मदद लेने की कोशिश की तो उसकी सजा अब सिया भुगत रही है मिस्टर खान दिखाते हैं कि सिया को तयार करके एक कलब में भेज दिया गया है जहां हवसी लोग मौजूद है विवान का खून खौल उटता है परमन ही मन गालियां देने के अलावा वो कुछ नहीं कर सकता था मिस्टर खान कहते हैं कि इस से पहले कि तुमारे बीवी के साथ कुछ उच नीच हो जाए तुम उसे जाके बचा लो विवान तुरन्त भागते दौरते गिरते पड़ते सिया के पास पहुँच जाता है और उसकी इज़त लटने से उसे बचा लेता है सियारो रोकर विवान से कहती है कि ये हमारे साथ ही क्यों हो रहाए विवान तब ही वहाँ Mr. Khan आकर कहते हैं कि आप तो कम से कम नसीब वाली हैं कि इतना सारा भुगतने के बाद आपको पैसे मिल रहे हैं विवान उनसे कहता है कि ये तो मैं समझ गया हूँ कि ये कोई गेम नहीं है Mr. Khan कहते हैं कि शुकर मनाईये कि ये गेम ही है अगर जिन्दगी होती तो कब का आपने अपनी जान ले ली होती अब गेम को आगे बढ़ाते हुए मिस्टर खान कहते हैं कि अब आखरी सवाल का समय आ चुका है जिसके बाद आपको अपने सारे सवालों के जवाब मिल जाएंगे पर इस सवाल में साथ सवाल हैं जो कि एक के बाद एक पूछे जाएंगे सिया जी से मिस्टर खान गेम में थोड़ा ट्विस्ट डालते हुए कहते हैं कि इस बार सच नहीं बलकि आपको जूट बोलना है जैसे कि क्या आप सांस लेती हैं तो आपको बोलना है नहीं तो लाइड डिटेक्टर में रेड लाइट जल जाएगी सवालों का सिलसला शुरू होता है और पहला सवाल होता है कि क्या विवान आपके हस्बंड है तो सिया कहती है नहीं क्योंकि जूट बोलना था सिया ने विक पहनी थी तो दूसरा सवाल ये होता है कि क्या ये बाल आपके हैं तो सिया कहती है हाँ तीसरा सवाल कि क्या आप चाहती है कि मैं सड़ी हुई दर्दनाग घिनौनी खुजली वाले कुटे की मौत मरूं तो सिया कहती है कि नहीं यानि कि वो चाहती थी कि मिस्टर खान ऐसे ही मरे चौथा सवाल कि जब कलब में आपके साथ एक आदमी आपके बदन के साथ खेल रहा था तो क्या आपको मजा रहा था तो सिया कहती है कि हाँ, मतलब नहीं, उसे बिलकुल भी अच्छा नहीं लग रहा था पांचवा सवाल कि इतनी जिल्लत के बाद भी आपको 21 करोर रुपए चाहिए तो सिया कहती है कि नहीं, जिसका मतलब कि उसे चाहिए थे छटा सवाल कि क्या आप अपने पती से प्यार करती हैं तो सिया कहती है कि नहीं साथवा और आखरी सवाल कि क्या शादी के बाद आप किसी गैर मर्द के साथ सोई हैं तो सिया जवाब देती है कि हाँ पर इस बार लाइट डिटेक्टर की लाइट हरी जलती है यानि कि उसे बोलना तो जूट था पर गेम के चकर में सच बाहर आ गया था मिस्टर खान पूछते हैं कि आपके और आपके बॉस राज मलोत्रा के बीच क्या हुआ था सिया घबराते हुए कहती है कि ये सब छोड़ो और मुझे मेरा टास्क दो पर विवान जिद प्याड़ जाता है कि तुम्हारे बॉस का तुमसे क्या लेना देना है मिस्टर खान सिया का मुबाइल लेते हैं और उसे राज को मेसेज करते हैं कि वो रात बड़ी सोहानी थी मुझे तो बहुत मसा आया तो धर से जो रिप्लाई आता है वो सिया विवान को पढ़ने नहीं देती बलकि खुदी सच बता देती है सिया बताती है कि तुमारी नौकरी चली गई थी और उसने मुझे नौकरी से निकालने की धमकी दी पर हम में से किसी एक की नौकरी का रहना बहुत जरूरी था इसलिए ये मैंने हमारे लिए किया विवान को बहुत बड़ा जटका लगता है कि ये राज अब तक उससे चुपा हुआ था और वो जिससे प्यार करता था उसने उसे धोका दिया विवान मिस्टर खान से कहता है कि अब तो आप खुश होंगे न क्यूंकि आप तो यही चाहते थे कि हमारा रिष्टा खतम हो जाए तो आप उसमें काम्याब हो गए मिस्टर खान कहते हैं कि खेल अभी खतम नहीं हुआ है मैंने पहले ही कहा था कि जब तक आप जूट नहीं बोलते तब तक आप जिन्दा रहेंगे पर आपकी बीवी ने जूट बोलकर खेल का नियम तोड़ा है तो उन्हें मरना होगा विवान कहता है कि आपने अब तक जो भी कहा हमने किया पर कृपिया करके सिया को यहां से जाने दीजिये मिस्टर खान कहते हैं कि अगर आपको अपनी धोके बास बीवी को बचाना है तो किसी और को मरना होगा किसी को बचाने के लिए किसी को मरना पड़ता है और ये गेम का नहीं जिन्दगी का रूल है और मुझे अपने वेबसाइट पर 10 मिलियन हिट चाहिए जो कि सिर्फ एक लाइव मडर होने से ही आएंगे क्योंकि मौत से ज़ादा खुपसोरत इंटरेटेन्मेंट कोई नहीं है इतना सब कुछ हो जाने के बाद भी विवान सिया को बचाना चाहता था इसलिए वो किसी और को मारने के लिए मान जाता है वो उसे कमरे में ले जाते हैं जहां एक लड़का जमीन पर बैठे खेल रहा था तो वो उसी को मारने का ओडर देते हैं विवान बंदूक लेकर उस मिस्टर खान और सिया उस लड़के का चहरा देखते हैं तो उन्हें बहुत बड़ा जटका लगता है कि ये यहां कैसे मिस्टर खान विवान से कहते हैं कि उसे शूट करो तो विवान कहता है कि मैं इसे नहीं मार सकता मिस्टर खान कहते हैं कि दस साल पहले तो तुमने उसे आधा मार ही दिया था तो अब पूरा भी मार दो वरना मैं सिया को मार दूँगा अब यहाँ पर सारा रास खुलता है कि आखर इन दोनों के साथ ये गेम क्यों खेला जा रहा था और मिस्टर खान कौन है और ये लड़के का क्या रोल है कहानी यहां से दस साल पीछे जाती है जहां हम देखते हैं कि वो लड़का यानि की अकरम का कॉलेज में नया नया एडमीशन हुआ था तो वो जैसे ही कॉलेज में इंट्री लेता है कि तभी एक लड़की उसे जोर का थपड मार देती है वो बताती है कि ये मैंने जान बुच के नहीं किया बलकि सीनियर्स ने जबरदस्ती ऐसा करने को कहा था सीनियर्स में विवान, सिया और उनके दोस्त शामिल थे और वो ऐसे ही जूनियर्स की रैगिंग करके मजे लिया करते थे अकरम को भोला भाला लड़का समझ कर वो से ही अपना मन पसंदीदा टार्गेट बना लेते हैं क्यूंकि वो पहली बार में ही समझ गये थे कि उसके साथ कुछ भी कर लो, वो कुछ नहीं कहेगा अकरम पढ़ाई करने आया था और शायद उसे पहले से ही पता था कि कॉलेज में ये सब होता ही है इसलिए वो बगावत करके मुसीबत मोल नहीं लेना चाहता था तो वो लोग उसे जो भी करने को कहते वो कर देता एक दिन वो उसके होस्टल रूम में घुच जाते हैं और उसके साथ जबरदस्ती करते हुए उसे दारू पिलाने लग जाते हैं जबकि वो बिलकुल भी नहीं पीता था कभी उसके खाने में छिपकली की पूँच मिला देना, कभी उसे बातरूम में बन कर देना, एक दिन तो वो उसे खून से ही नहला देते हैं अक्रम के मन में डर बैटने लगा था अगर वो चुपचा बैठा है और कोई कुछ कहे या बोले तो वो डर जाता था कि कहीं सीनियर्स कुछ करने तो नहीं आ गए वो अक्रम को किसी अंजान की दुकान तोड़ने के भी ओर्डर देते हैं तो दुकान वाले और बाकी लोग उसे मार मार के उसके कपड़े फार देते हैं अक्रम की दोस्त उससे कहती है कि हमें ये कॉलेज छोड़ देना चाहिए तो अक्रम कहता है कि वो ऐसा नहीं कर सकता वरना मेरे पिता जी सोचेंगे कि मेरा बेटा कितना बड़ा लूजर है मर्द को दर्द नहीं होता, मर्द रो नहीं सकता मर्द सक्त होता है और जो सब कुछ सहे वही मर्द होता है मर्दों के लिए जो परिभाशा समाज ने बनाई उसे मानते हुए अकरम अब तक सब कुछ सहते आ रहा था पर अब वो फैसला करता है कि वो सीनियर्स के खिलाफ प्रिंसिपल से कंप्लेन करेगा वो प्रिंसिपल आफिस पहुँचा ही होता है कि तब इस सीनियर्स उसे धर्द बोश्टे हैं और अपने साथ लेके चले जाते हैं विवान उससे कहता है कि तेरी थोड़ी ड्रैगिंग क्या कर ली तुझे लगता है कि हमने तरह बलतकार किया है सब कहते हैं कि अगर ये प्रिंसपल को कंप्लेन कर देता तो हमारा तो करियर ही चौपट हो जाता तो इसी गुस्से में विवान अकरम के पूरे कपड़े उतार के उसे सब के सामने वस्तरहीन कर देता है फिर उसके बाद वो ट्रिमर लेकर उसके पूरे बाल निकाल कर उसे टकला कर देता है वहां खड़ा एक लड़का इस कुकरम की बड़े मजे से वीडियो बना रहा था और बाकी सब अराम से खड़े हसास के मजे ले रहे थे जैसे की वो बहुत बड़िया काम कर रहे हूँ लेकिन उन्हें बिल्कुल भी अंदाजा नहीं था कि वो कितना घटिया काम कर रहे हैं अकरम सब कुछ सहते आ रहा था पर उस रात उन्होंने उसके साथ जो टॉर्चर किया वो उसके दिमागी संतुलन को पूरी तरह से बिगार देता है जिसके कारण वो mentally disturbed हो जाता है और आज उसकी ये हालत हो गई थी कि वो जिन्दा हो कर भी जिन्दा नहीं था विवान और सिया को अब जाकर समझाता है कि क्यों उन्हें फ्री में ट्रिप का ओफर मिला और क्यों ये गेम खेला जा रहा था मिस्टर खान अकरम के पिता जी थे और अपने बेटे की हालत उनसे देखी नहीं गई दोनों ने इन दोनों को सबक सिखाने का फैसला कर लिया और पूरे प्लैन के साथ यहां बुलाया और उसी तरह के टास्क दिये जो जो उन्होंने उनके बेटे के साथ किया था सबकुछ बरबाद होने के बाद अब जाकर दोनों को एहसास होता है कि उन्होंने क्या गलत किया था तो विवान अकरम को मारने के बज़ाए वो अपनी ही कनपटी पर बंदूक रखके चला देता है पर बंदूक पूरी तरह से खाली थी यानि कि Mister Khan किसी को मारना नहीं चाते थे बस एसास दिलाना चाते थे कि उनसे क्या गलती हुई जो कि अब सारी जिन्दगी उन्हें याद रहेगी और अंदर येंदर उनको खाती रहेगी कि उन्होंने ऐसा क्यों किया था मिस्टर खान कहते हैं कितनी आसान मौत मैं तुम्हें पहले ही दे देता लेकिन इससे तुम्हें अंदाजा नहीं होता कि मेरा बेटा किस आग में जला था विवान कहता है कि हमने कभी नहीं सोचा था कि हमारा मजाक उसकी ये हालत कर देगा मिस्टर खान गुसे में कहते हैं कि किसी भूले भाले इंसान को भेडियों की तरह उसकी इज़द उसकी शक्सियत को नोच लेना मजाक नहीं होता सब के सामने मेरे बच्चे को नंगा करके उसे अपने ही नजरों के सामने गिरा दिया एक मासूम की मासूमियत के साथ खिलवार करना मजाक या मरदानगी नहीं होती मैंने हस्ता खेलता बच्चा भेजा था तुम लोगों ने उसका पुतला बना कर भेज दिया मिस्टर खान कहते हैं कि आज मेरा टास्क पूरा हुआ और तुम लोग आजाद हो जाने के लिए लेकिन ये पाप तुम्हारा पीछा कभी नहीं छोड़ेगा मिस्टर खान अकरम को वहां से लेके चले जाते हैं और अपसिया और विवान के पास वहां बैटके रोते हुए अपनी गलतियों का पच्चतावा करने के अलावा और कुछ नहीं बच्चता आठ सवाल हो चुके थे और गेम खतम हो चुका था और कमाल की बात ये कि इस गेम को लोगों ने सबसे ज़ादा देखा और पसंद किया और अब इसके बाद इस गेम का भी काम खतम हो जाता है हमें आखिर में लिखा मिलता है कि रैगिंग कोई मजाक नहीं है बलकि अपराद है हमें अक्रम जैसे कई लोगों की सची कहानियां बताई जाती हैं जो रैगिंग का शिकार हुए कुछ बच्चों को रैगिंग के बाद साइकारिक ट्रेटमेंट की जरुवत पड़ी कुछ ने तो तंग आकर अपने जीवन को ही खतम कर लिया ऐसे ही हमें कई सारी जानकारी दी जाती है कि कितने बच्चों के साथ क्या क्या हुआ और इसी के साथ ये मुवी यहीं पर खतम हो जाती है तो दोस्तो आपने जो मुवी देखी शयद ही आपने कभी इस तरह की फिल्म बॉलिवूड में देखी होगी और अब तो ऐसी बड़िया स्टोरी वाली मूवीज देखने मिलती भी नहीं क्योंकि रिमेक का ताता लगा रहता है रिमेक ना सही तो कोई पैन इंडिया फिल्म बनाने में लगा होता है जिसे सब देखें तो कोई इस तरह की स्टोरी पे काम करने का सोचता ही नहीं है और अगर एक आद बन भी जाएं तो वो भेंकर तरीके से फलॉप हो जाती है तो कोई दुबारा बनाने का रिस्क भी नहीं लेता मूवी की बात करें तो हमें यहां बहुत ही अच्छे तरीके से मैसेज देने की कोशिश की गई है जो कि आपकी सोच पर असर डाले और आप इस चीज के बारे में सोचने पर मजबूर हो जाएं कि किस तरह से यह मजाग मस्ती जब चरम सीमा को पार कर जाती है तो किसी के दवारा किया गया मजाग किसी की जिंदगी बरबाद कर देता है रैगिंग कल्चर बड़े बड़े कॉलेजेज में हमेशा से रहा है और इसे ऐसा दर्शाय जाता है जैसे कि यह नॉर्मल होता है हर कॉलेजेज में और इतना तो चलता ही है इतना नहीं सहोगे तो मजबूत कैसे बनोगे अगर इसकी जड़ तक जाएं तो ये समझने को मिलता है कि अपना रॉप दिखाने के लिए सीनियर्स ने ये सब चालू करा और फिर जब जूनियर्स सीनियर्स बने तो उन्होंने सोचा कि हमारे साथ हुआ तो हम भी करेंगे फिर ये सिलसला चलने लगा अब किस इंसान की सोच कितना बुरा सोच सकती है इसी बात पर डिपेंड करता है कि मस्ती मजा किसी के लिए मानसिक उत्पीडन ना बन जाए ये रैगिंग कल्चर मेडिकल और इंजिनिरिंग कॉलेजिस में ज़्यादा देखने को मिलता है और ये जानकर आप हैरान होंगे कि हम सबने कभी न कभी किसी की रैगिंग कर रखी है किसी को कुछ नाम देकर उसे उसी नाम से पुकारना या चिढ़ाना भले उसे पसंद हो या ना पसंद हो तो वो भी रैगिंग में ही आता है और ये चीज हम सबने कर रखी है दोस्त होते हैं तो उनके साथ मस्ती मजाग चलता है पर जो दोस्त नहीं बस आपका क्लास मेट है तो उसके साथ अगर आप कुछ करते हैं जो कि उसे अच्छा नहीं लग रहा तो वो भी रैगिंग ही होगी पहले के समय रैगिंग का दबदबा था पर थोड़े नियम कानून बनने के बाद अब ये बहुत कम हो गई है और उतना नहीं रह गई कि किसी को अपनी जान देनी पड़े या मेंटली अनिस्टेबल हो जाए 2009 में धरमशाला के कॉलेज में रैगिंग का एक केस हुआ था जहां अमन काचरू नाम के लड़के के साथ भैंकर रैगिंग हुई फिर उसके बाद UGC यानि की युनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट से संग्यान लेते हुए एक कमेटी बैठाई और रैगिंग के खिलाफ सक्त नियम बनाए यहां पर मैंने ये स्क्रीन शॉट लगा दिया है जिसे पढ़कर आप जान सकते हैं कि रैगिंग करने वाले की सजा क्या है यहां पर आप ये पढ़ सकते हैं कि रैगिंग करने वाले दोशी के उपर क्या-क्या धाराएं लग सकती हैं इस screenshot में आप पढ़ सकते हैं कि UGC ने क्या guidelines बनाई है जो कि colleges को follow करना होगा ताकि ragging ना हो नियम कानून तो हर चीज के बनते हैं पर उन्हें कितना ज़्यादा follow किया जाता है वो देखने वाली बात है अब किसी नेता या अमीर बढ़के बाप का बेटा या बेटी कुछ करता है तो ये सब नियम कहां ही कामाते हैं हाला कि अब इन सब cases में गिरावट आई है और लगबग सब बंधी हो गया है पर अगर आपने अब भी कहीं देखा हो ऐसा होते हुए या आपके साथ ही हुआ हो या हो रहा हो तो कमेंट करके बताईए कि क्या ये चीजें अब भी हो रही हैं या कोई सुधार हुआ है अकरम अपने पिता से कुछ बता ना पाया क्योंकि उसे लगा कि वो उसे कमजोर समझेंगे तो बात ये है कि परिजनों को भी इन सबी चीजों को समझना चाहिए कि वो अपने बच्चों के साथ ऐसा रिष्टा बना कर रखें कि अगर उनके साथ कुछ गलत हो रहा हो तो उ की काफी सही लगा और एक्टिंग तो दमदार ही उनकी मुझे बस एक कन्फ्यूजन लग रही थी कि गेम क्या वाकई में था हमेशा से या फिर सिर्फ उन दोनों को सबक सिखाने के लिए सब ऐसे ही नाटक था आपने डार्क वेब के बारे में तो सुना ही होगा तो मैं नाम जनता को इन सब की कोई जानकारी नहीं है आपको क्या लगता है कि टेबल नंबर 21 नाम का गेम सच में था या फिर सब कुछ नाटक था उन दोनों को सबक सिखाने के लिए नीचे कमेंट करके जरूर बताईएगा तो यह था एक्स्प्लेनेशन टेबल नंबर 21 मुवी क आपको मुवी और मेरा एक्स्प्लेन करना कैसा लगा यह कमेंट करके जरूर बताईएगा और ऐसे ही आने वाली वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन दबा दें जिससे कि आपको नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिल तो मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए टाटा बाई बाई और नमस्ते सब्सक्राइब कर देना और लाइक भी कर देना बागी सब तो आप जानती होगी क्या करना है कमेंट भी कर दोके तो अच्छा लगेगा ठीक है बाई